Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सेना में डॉक्टर एक बहुत बड़े गर्व की बात है। वर्दी पहनने को मिलती है और इसके साथ साथ इतना सम्मान मिलता है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। सबसे बड़ी बात तो ये है कि सुविधाओं में आपको गाड़ी, बंगलो, क्वार्टर्स ये तो मिलेंगे ही मिलेंगे। इसके अलावा भी आपको बहुत कुछ मिलता है और वो जब मिलता है तो वो सबसे बड़ा वो मिलता है जो किसी को नहीं मिलता है। कहने का मतलब मेरा ये है कि आप अगर सेना में डॉक्टर बनते हैं तो जो देश की सेवा कर रहे हैं उनकी सेवा करने का मौका आपको मिलता है। तो इससे ज्यादा गर्व की बात क्या हो सकती है। सेना में दो प्रकार से डॉक्टर बना जा सकता है। सबसे पहले नीट की एग्जाम देकर के एएफएमसी में admission लेकर साढ़े चार साल तक mbbs course और एक साल इंटर्नशिप करने के बाद डायरेक्ट आपको कैप्टन की पोस्ट पर डिप्यूट किया जाता है। दूसरा ये है कि जिन स्टूडेंट्स ने, जिन डॉक्टर्स ने mbbs कंप्लीट कर लिया है, इंटर्नशिप कंप्लीट कर ली है, ऐसे डॉक्टर्स चाहे उन्होंने किसी भी medical college से की हो, ऐसे डॉक्टर्स उनकी वैकेंसियाँ निकलती हैं आर्मी में, हर साल वैकेंसी निकलती हैं और उन वैकेंसियों में वो एग्जाम क्रैक करके आर्मी में डॉक्टर बन सकते हैं। तो मैं आज आपको इसमें फर्स्ट वाला तरीका बताऊँगा, एएफएमसी से आप mbbs करके डॉक्टर कैसे बनेंगे। क्योंकि आप अगर सेना में डॉक्टर बनते हैं तो आपको देश सेवा करने का तो मौका मिलेगा ही मिलेगा और आपको एक गर्व महसूस होगा कि मैं उन लोगों की सेवा कर रहा हूँ जो देश सेवा कर रहे हैं ऑलरेडी। तो अब हम बात करते हैं कि इसमें कैसे admission लिया जाए। नीट के थ्रू इसमें admission होता है, कम कट ऑफ वाले कैंडिडेट को भी इतना अच्छा कॉलेज मिल जाता है। AIIMS, AFMC आज की डेट में दिल्ली एम्स के बाद इसी का नंबर आता है, यानी कि ये second top इंस्टीट्यूट है। और इससे आप जब mbbs करोगे तो mbbs के दौरान ही आपको फिजिकल फिट रहने के आपको काफी इसमें अवसर मिलता है फिजिकल फिट रहने का। और दूसरा, आपको उस समय एक आर्मी की ड्रेस दे दी जाती है, ड्रेस के साथ ही आपको काफी सारी एक्टिविटीज करनी पड़ती हैं, तो उस समय ही आपको ऐसा महसूस होता है कि मैं एक फौजी हूँ। और उसमें भी जब आप medical ऑफिसर बनते हैं तो देश सेवा में आपकी कोई कमी नहीं रहती है। अब हम बात करते हैं कि इसमें admission कैसे लें, कितने नीट के मार्क्स पर admission होता है और कैसे admission लें। तो ये महाराष्ट्र के पुणे में स्थित है, AFMC armed forces medical college Pune इसके नाम से है और ये महाराष्ट्र की यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। और इसमें जो एक्टिविटीज होती हैं सारी, वो फौज की एक्टिविटीज, मिलिट्री की एक्टिविटीज ही होती हैं। तो आइए जानते हैं कि इसमें हम admission कैसे ले सकते हैं, क्या-क्या इसकी कंडीशन है, कितने मार्क्स पर admission मिल जाता है इसमें। तो ये बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक अवेलेबल है। MCC जो ऑल इंडिया 15% की Counselling होती है उसकी भी बुक अवेलेबल है। state quota में सभी स्टेट्स की Counselling बुक अवेलेबल है और ayush और वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है।
इसमें मैंने सब कुछ कवर कर रखा है। जो MCC की Counselling होती है उसमें all India, AIIMS, JIPMER, AFMC, DU, IP, central university, ESIC, deemed, central pool quota, और इसमें दे रखा है मैंने चॉइस लिस्ट आप कैसे फिल करेंगे 2024 के लिए। प्रीवियस ईयर की 4 साल की round wise, college wise, category wise cut off दी गई है और Counselling प्रोसेस को भी अच्छी तरह समझाया गया है, fees seat के बारे में जानकारी दी गई है और भी बहुत कुछ मैंने इसमें दे रखा है जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। कौन सा कॉलेज कौन से साल में बना है, कौन से स्टेट में है, क्या उसकी ट्यूशन fees है, first round में क्या कट ऑफ रही थी, second में क्या कट ऑफ रही थी, तो इससे आप एक Idea लगा सकते हैं। इसमें इस साल जो कट ऑफ रहनी है वो हर एक कॉलेज की 10 मार्क्स आप इसमें ऐड करके Idea लगा सकते हैं। इस प्रकार से अलग-अलग सेंट्रल पूल कोटा की, AIIMS की, सभी की दे रखी है, Counselling प्रोसेस दे रखा है। इसी प्रकार की स्टेट की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल हैं। State wise choice filling, fees, seat matrix, previous year की कट ऑफ और आपने admission कैसे लेना है, क्योंकि हर एक स्टेट का अलग-अलग रूल है, Counselling के जो रूल्स हैं अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग हैं, चॉइस कैसे फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, ऐसे ही ayush वेटनरी की बुक में अवेलेबल है सब कुछ। तो आप इसको हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके मोर के ऑप्शन में जाएंगे तो इस प्रकार से इन तीन बुक्स का लिंक मिल जाएगा। जो बुक आप डाउनलोड करना चाहते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। Chopra education dot in हमारी वेबसाइट है, उस पर भी आप जिस बुक को लेना चाहते हैं उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप जो मोबाइल नंबर देंगे डाउनलोड करते समय आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं हम AFMC की कंडीशंस के बारे में। तो AFMC ने NEET 2024 admission के लिए अभी इंफॉर्मेशन ब्रोचर तो नहीं डाला है, लेकिन 2024 का 2023 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन अवेलेबल है। कंडीशन तकरीबन सेम ही रहती है, चेंज उसमें होता नहीं है। तो एक बार हम 2023 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन देख लेते हैं। जैसे ही 2024 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो इसकी वेबसाइट है A F M C dot nic dot in। इस पर जैसे ही आप विजिट करोगे admission सेक्शन में आपको mbbs का ऑप्शन मिलेगा। mbbs पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार से इंफॉर्मेशन ब्रोचर दिखाई देगा। ये 2023 का अभी अपडेट नहीं हुआ है, 2024 का यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन मिलेगा, उसमें सारी कंडीशनें दी होगी। चलो एक बार 2023 की ही हम इंफॉर्मेशन बुलेटिन की कंडीशन देख लेते हैं, क्योंकि वो 2024 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में भी सेम ही होने वाले हैं, थोड़ा बहुत कुछ चेंज होगा वो मैं आपको बता दूंगा इसमें। तो इसका जब इंफॉर्मेशन बुलेटिन हम देखते हैं तो इसमें सबसे पहले देखेंगे हम course ड्यूरेशन के बारे में। ये एक पुराना इंस्टीट्यूट है, इसमें mbbs 4 अगस्त उन्नीस सौ बासठ से स्टार्ट हो गया था। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज पहले चल रहे थे 1948 से। अब इसमें ये जो AFMC Pune है, Maharashtra university of health sciences Nashik से एफिलिएटेड है और NMC से रिकॉग्नाइज्ड है। course की ड्यूरेशन वही है, साढ़े चार साल mbbs का course है, एक साल इंटर्नशिप होती है जो सभी medical कॉलेजेस में होता है इसमें। अब इसकी जनरल कंडीशन हम देख लेते हैं तो इसमें इंडियन सिटीजन होना चाहिए कैंडिडेट को और अनमैरिड होना चाहिए और course के दौरान उसको शादी भी नहीं करनी है, course के बाद ही वो शादी कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में एज का जो है, इसमें एज का क्राइटेरिया रखा गया है, एज फोर्टीन, ट्वेंटी फोर ईयर्स होना चाहिए। इसमें एक जनवरी 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2007 तक, यानी ये पिछले साल का है तो इसमें आप एक साल और बढ़ा दें, एक जनवरी 2001 से लेकर के 31 दिसंबर 2007 तक के बीच में जन्म होना चाहिए स्टूडेंट का, ये इसमें कंडीशन है। जे के कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल हैं। अभी इसमें हम एकेडमिक क्वालिफिकेशन देख लेते हैं, तो इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीन सब्जेक्ट में 60% एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए। 60% एग्रीगेट मार्क्स का मतलब होता है कि इन तीनों का टोटल 60% होना चाहिए और हर एक सब्जेक्ट में 50% होना चाहिए। जैसे फिजिक्स में भी 50% होगा या उससे अबव होगा, केमिस्ट्री में भी 50% से अबव होना चाहिए और बायोलॉजी में भी 50% से अबव होना चाहिए और English में भी 50% या 50% से अबव होना चाहिए। लेकिन इन तीन सब्जेक्ट का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इनका जो एग्रीगेट टोटल है वो 60% होना चाहिए। मेरी बात आप समझ गए होंगे। हर एक सब्जेक्ट का मिनिमम 50% तो सब में होना चाहिए। किसी के अगर केमिस्ट्री में 49 है तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, लेकिन अगर किसी के तीनों में मिलाकर के 60% से ऊपर आ रहे हैं तो वो एलिजिबल है, लेकिन हर एक सब्जेक्ट में 50% से ऊपर होना चाहिए, ये कंडीशन है। एक साल में ट्वेल्थ क्लास पास होना जरूरी है उसी साल फर्स्ट अटेम्प्ट में ही। अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में कैंडिडेट फेल हो गया, दूसरे अटेम्प्ट में उसने पास किया है तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। ट्वेल्थ ईयर स्टडी होनी चाहिए। टेंथ में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट होना चाहिए कैंडिडेट का। टेंथ क्लास अगर किसी सभी पास करते हैं तो उसमें मैथमेटिक्स सब्जेक्ट जरूरी है, तो वो तो सभी के होता ही है। इसमें कैंडिडेट नोट एलिजिबल वाले भी हैं। कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, तो इसमें यहाँ कंडीशन दी गई है, आप इस कंडीशन में देख सकते हैं कि कौन से कैंडिडेट यहाँ इसके लिए एलिजिबल नहीं है। जो डोमेस्टिक साइंस वाले कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, डोमेस्टिक अर्थमेटिक वाले नहीं है, तो इस प्रकार से ये कंडीशन दे रखी है, वो कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं है। यहाँ पर बीएससी वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर एलिजिबल हैं, लेकिन उनकी भी कुछ शर्तें हैं जो इसमें आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन में देखेंगे तो वो आपको मिल जाएंगी वहां पर। अब बात कर लेते हैं हम नंबर ऑफ सीट्स की, तो इसमें टोटल 150 सीट्स हैं, तो 145 सीट्स इंडियन कैंडिडेट्स के लिए हैं और 5 seat इसमें जो एक्सटर्नल अफेयर्स है, ministry of external affairs and ministry of defence से स्पॉन्सर किए हुए कैंडिडेट के लिए 5 सीटें हैं। जो हमारे कंट्री हैं, जो ये अपने कंट्री हैं, इसमें फ्रेंडली फॉरेन कंट्री, उनके 5 कैंडिडेट्स इसके लिए अलाउ हैं। ये जो 145 सीट्स हैं इसमें 115 सीट्स मेल कैंडिडेट के लिए हैं, 30 सीट्स गर्ल्स कैंडिडेट के लिए हैं, इसलिए गर्ल्स कैंडिडेट की कट ऑफ इसमें काफी ज्यादा हाई रहती है। और इसमें 10 seat, इन्हीं 145 सीट्स में 10 seat S C S T candidate के लिए हैं, इसमें रिजर्व हैं इसमें। अब इसमें सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। इसमें देखो नीट स्कोर पर भी सिलेक्शन होता है और इसकी अलग से भी एग्जाम लगती है। 80 मार्क्स का इसमें टोले टेस्ट होता है। 80 मार्क्स के टोले टेस्ट में 40 एमसीक्यूज आते हैं, 40 एमसीक्यूज आते हैं, पर एमसीक्यूज 2 मार्क्स का होता है और इसमें 0.5 नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें। तो ये सारा का सारा इसमें सिस्टम है। अभी इसमें होता क्या है, जो नीट का स्कोर होता है उसमें टोलेर टेस्ट के मार्क्स जोड़ दिए जाते हैं और 4 से डिवाइड कर दिया जाता है। तो जैसे 720 का पेपर है इसमें नीट का और 80 का पेपर होता है, 80 मार्क्स का टोलेर टेस्ट का, तो टोटल 800 हो गई। इन 800 को 4 से डिवाइड किया जाता है तो फिर 200 हो गए। वो 200 से फिर मेरिट निकाली जाती है और इसमें 50 मार्क्स का इंटरव्यू होता है और medical होता है और medical में जो फिट होता है उसके बाद में इसमें मेरिट लिस्ट निकाली जाती है और वेटिंग लिस्ट भी निकाली जाती है। तो उसी के अकॉर्डिंग इसमें इंटरव्यू होता है और इसमें सिलेक्शन होता है। इसमें एक पीएटी टेस्ट भी होता है, साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट, वो सिर्फ पास करने के लिए ही होता है। मैं आपको आगे ये भी बताऊंगा कि टेस्ट में इसमें क्या-क्या पूछा जाता है, जो इंटरव्यू होता है उसमें क्या पूछा जाता है। इसमें जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाते हैं वो तकरीबन 1500 मेल कैंडिडेट होते हैं और बाकी 400 के आसपास फीमेल कैंडिडेट होते हैं और ये टोटल 1900 के तकरीबन कैंडिडेट्स हैं वो कॉल किए जाते हैं। मेरिट में लिस्ट डाली जाती है इन कैंडिडेट का अप्रोक्सीमेटली, किसी साल 1900 की डाली जाती है, किसी साल 1700 की, किसी साल 1800 की, वो मेरिट लिस्ट डाली जाती है। उसी मेरिट लिस्ट की एक कट ऑफ होती है, मैं ईयर वाइज कट ऑफ आपको आगे बता देता हूँ। तो ये तो था सिलेक्शन प्रोसीजर, टोले टेस्ट आपको देना है उसके अकॉर्डिंग है ये पूरा 50 मार्क्स का इंटरव्यू होता है। इसमें एक बॉन्ड होता है, वो 65 लाख का बॉन्ड है। इसमें अगर आप इसमें admission ले लेते हैं और 7 दिन बाद अगर आप कॉलेज को छोड़ते हैं, आपने admission ले लिया और आपके पास कोई दूसरा अच्छा कॉलेज मिल रहा है, आप सोचेंगे हम इस एएफएमसी के admission को छोड़ देते हैं, तो अगर 7 दिन बाद छोड़ते हैं तो 65 लाख का इसमें बॉन्ड है और इसमें वो बॉन्ड आपको तब भी पे करना पड़ेगा जब आप mbbs कंप्लीट कर लेते हैं और उसके बाद में आपको कहीं वहां सेना में ही डिप्यूट किया जाता है और उसके बाद आप वहां नहीं जाना चाहते, तो ये 65 लाख का बॉन्ड आपको पे करना होता है इसमें। इसके बाद में एस सी एस टी के कैंडिडेट्स की 10 सीट्स हैं, 145 जो सीट्स मैंने बताई उसी में 10 seat S C S T candidates के लिए हैं, उनके लिए उनका सर्टिफिकेट चाहिए। मेरिट निकलती है, मेरिट के बाद में वो 10 seat उनको ऑफर की जाती है इसमें। इसके बाद इसमें medical Exam होता है, हॉस्टल फैसिलिटी वगैरह सब कुछ है इसमें, क्योंकि हॉस्टल में जब आप रहते हैं तो किसी प्रकार की इसमें fees नहीं ली जाती, बल्कि स्टाइफंड भी दिया जाता है, इंटर्नशिप में स्टाइफंड दिया जाता है। मैं आपको बताऊंगा कितना स्टाइफंड मिलता है। और इसमें जो आप course करते हैं उसके दौरान आपसे कुछ भी नहीं लिया जाता, बल्कि ड्रेस वगैरह का इनका स्टाइफंड भी दिया जाता है इसमें। तो ये सारी इसमें काफी ज्यादा फैसिलिटी है। ये आपके इसमें जो फ्री के हैं वो अलाउंस वगैरह हैं, ये आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिलेगी और इसमें एसी थ्री टायर का रेलवे वारंट मिलेगा जब आप जर्नी करेंगे, घर से इंस्टीट्यूट में जाएंगे या इंस्टीट्यूट से घर आएंगे, एसी टू टायर की जर्नी रेलवे वारंट मिलेगा जब आप mbbs कंप्लीट करके इंटर्नशिप कर लेते हैं, इंटर्नशिप हो जाती है आपकी, तो उसके बाद में आपको एसी टू टायर का वारंट मिलता है उसमें। इसके बाद में आपकी बुक्स वगैरह का अलाउंस मिलेगा, फोर थाउजेंड रुपीज मिलेगा course के दौरान, स्टेशनरी का अलाउंस मिलेगा ग्यारह सौ बीस रुपए, यूनिफॉर्म अलाउंस मिलेगा छह हजार रुपए और hair cutting allowance one forty rupees मिलेगा, washing allowance five hundred sixty rupees मिलेगा। तो इस प्रकार से आपको इसमें काफी सुविधा, आपका पैसा लगेगा ही नहीं बिल्कुल, जबकि बल्कि आपको पैसा मिलेगा। आपको इंडिया में ऐसा कौन सा इंस्टीट्यूट मिलेगा जिसके अंदर ट्रेनिंग के दौरान आपको पैसा मिलेगा? बहुत सारे इंस्टीट्यूट तो ऐसे हैं जिनकी fees तीन तीन लाख रुपए है और यहाँ पर आपको इतनी अच्छी फैसिलिटी मिल रही है और वो भी आप देश की सेवा करने जा रहे हैं। तब इसमें इंश्योरेंस भी होता है, ग्रुप इंश्योरेंस, उसमें आपके पैसे कटते हैं, लेकिन अगर कोई कैजुअलिटी वगैरह हो जाती है तो उसमें काफी बेनिफिट मिलता है। इसमें वैकेशन दो होते हैं, मई जून में होता है दो तीन वीक की, तब आपको छुट्टी मिलेगी course के दौरान, और दिसंबर जनवरी में भी वैकेशन होता है दो तीन वीक की, उस समय आपको छुट्टी मिलती है। तो ये सारा सब कुछ इतना आपको मिलता है course के दौरान, तो एक बड़ी खुशी की बात है। और इसकी जो कट ऑफ रहती है वो भी बिल्कुल कम रहती है। हालांकि जो आपके ये जो टेस्ट है, टोले टेस्ट है, इंटरव्यू है, इसमें आपको बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छे मार्क्स लाने पड़ेंगे। नीट में भी आपके अच्छे मार्क्स हैं तो कट ऑफ इसकी कम जाती है। second टॉप पे कॉलेज का जब कट ऑफ इतना जाता है, कम जाता है, तो ये बड़ी खुशी की बात है, आप इसमें ले सकते हैं admission. अब मैं आपको इसमें पे स्केल बता देता हूँ। पे स्केल का मतलब ये है कि ट्रेनिंग के दौरान आप कैडेट में शामिल होते हैं, यानी कि ट्रेनिंग का मतलब ये है कि जब आप mbbs में admission लेते हैं तो एज ए कैडेट रहते हैं वहाँ पर। तो आपको जब कैडेट से आप लेफ्टिनेंट बनते हैं तो उस समय आपकी जो सैलरी होती है fifty six thousand hundred rupees होती है। और जब आपकी इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाती है, इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाने के बाद आपकी जो सैलरी होगी वो 61,300 रहेगी। इसमें कैप्टन से मेजर बनते हैं आप चार साल में, मेजर के दौरान आपकी जो पे रहेगी वो 69,400 रहेगी। ये एक बेसिक पे है, इस पे अलाउंसेज वगैरह अलग से होते हैं, डियरनेस अलाउंस जो डीए होता है वो अलग से होता है। मेजर से आप लेफ्टिनेंट कर्नल बनेंगे, सात साल में बन जाएँगे वो, आपकी जो सैलरी होगी one lakh twenty one thousand two hundred होगी। लेकिन ये सैलरी बहुत हो जाती है क्योंकि आपको अलाउंसेज वगैरह बहुत मिलते हैं, डीए वगैरह काफी मिलता है, तो ये डेढ़ से दो लाख रुपए तक भी पहुँच जाती है ये सैलरी आपकी। इसके बाद लेफ्टिनेंट कर्नल से जो कर्नल के लिए सिलेक्शन होता है वो टेस्ट के द्वारा होता है, बाई सिलेक्शन होता है। और इसमें कर्नल से आप ब्रिगेडियर बनते हैं तो उसकी पे है वो भी one lakh thirty nine thousand six hundred है, वो भी बाई सिलेक्शन होता है। ब्रिगेडियर से मेजर जनरल बनते हैं और मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल बनते हैं, वो बाई सिलेक्शन ही होता है, एग्जाम लगेगा आपका। इसमें सर्विस का कोई ड्यूरेशन नहीं है कि इतने दिन आप सर्विस करेंगे तो ये होगा इसमें। इसके बाद जैसे ही आपका mbbs कंप्लीट हो जाता है, इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाता है, तो आपको पोस्ट डेप्यूट कर दिया जाता है, आपको पोस्टिंग दे दी जाती है। ये सबसे बड़ी खुशी की बात है क्योंकि एक स्टूडेंट जब mbbs करता है तो उसके पास में फिर एक दूसरा चैलेंज खड़ा हो जाता है mbbs कंप्लीट करने के बाद कि अब मैं क्या करूं, या तो पीजी की तैयारी करनी पड़ती है, सालों साल उसमें लग जाते हैं उसको, या फिर उसके State में एमओ ज्वाइन करना पड़ता है तो उसमें भी समय लग जाता है, या फिर वो कहीं देखता है कि मेरे को ESIC ज्वाइन करना है, रेलवे ज्वाइन करना है, अदर में करना है, जेआरशिप करनी है, क्या करना है, तो एक चैलेंज खड़ा हो जाता है उसके सामने mbbs करने के बाद भी। लेकिन जब सेना में आप एएफएमसी से आप mbbs करते हैं तो आपको तो डायरेक्ट ही कैप्टन की पोस्ट पर पोस्टिंग दे दी जाती है, ड्यूटी दे दी जाती है। तो ये आपका एक सबसे बड़ा टेंशन खत्म हो गया, आप उसके अंदर टेंशन फ्री होकर ड्यूटी करो। तो ड्यूटी के दौरान आपको 60 डेज का ईएल मिलेगा, जिसको अर्न्ड लीव कहा जाता है, ईएल मिलेगा 60 डेज का, और इसमें आपको 20 डेज का कैजुअल लीव मिलेगा। अगर कोई आकस्मिक घटना हो जाती है घर में तो 20 डेज का वो आपको कैजुअल लीव मिलता है। और इसमें जो और कोई कैजुअलिटी हो जाती है तो इसमें भी जो आपका ग्रुप इंश्योरेंस का है 75 लाख से उसमें मिलता है। सीएसडी की फैसिलिटी है वहां पर, आपको मैं पहले बता चुका हूँ, गाड़ी, क्वार्टर वगैरह, नौकर चाकर, ये सब कुछ वहां मिलता है। आपकी एक लाइफ बदल जाती है आर्मी में Doctor बनने के बाद में। तो ये सारा सब कुछ इसमें है। अब चार साल तक आप पीजी तो नहीं दे सकते, लेकिन चार साल तक, चार साल के बाद आप पीजी दे सकते हैं। और इस दौरान आप जब पीजी देंगे, आपका सिलेक्शन हो जाता है पीजी में किसी भी medical college में नीट पीजी के थ्रू, तो उस दौरान आपको फुल पे दी जाएगी। जिस रैंक पर आप हैं, चार साल बाद तो आप मिलेंगे मेजर की रैंक पे, तो मेजर की रैंक की पोस्ट की आपको सैलरी दी जाएगी उसमें। और उसके बाद में 400 पोस्ट इसमें एएफएमसी में भी है पीजी की, और आप दूसरे medical college से भी अगर आप पीजी करते हैं वहां आपका सिलेक्शन होता है तो आपको यहाँ पर लीव भी मिलती है, दो तीन साल की course लीव मिलती है। वो course लीव लेकर के आप पीजी कर सकते हैं किसी भी medical college से, इंडिया के किसी भी medical college से, लेकिन वो नीट पीजी की मेरिट के अकॉर्डिंग। तो ये भी इसमें एक इतनी अच्छी फैसिलिटी है जो आ, मतलब बहुत कुछ आ, मानता हूं मैं इसको।
अब हम बात करें इसमें कि आगे जो इसमें हम लेंगे डॉक्यूमेंट्स वगैरह इसमें चेक हो जाते हैं। आप जब एएफएमसी के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जाते हैं तब इसमें चेक हो जाते हैं। medical होता है इसमें, medical में काफी गहराई से medical होता है इसमें। पहले तो एक इनिशियल medical होता है आपका डॉक्यूमेंट्स चेक के साथ में, लेकिन जब बाद में आपका हर जगह सिलेक्शन हो जाता है उसके बाद जो medical होता है वो काफी गहराई से medical होता है। आपके सोनोग्राफी, ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट वगैरह, ये सारा सब कुछ उसमें होता है medical में। अब इसमें हाइट और वेट का भी है इसमें, तो इसमें जो मेल, मेल कैंडिडेट है हाइट उसके लिए 157 सीएम होनी चाहिए और जो हिली एरिया से नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 152 है। फीमेल कैंडिडेट के लिए 152 नॉर्मल एरिया से, 147 जो है हिली एरिया से और नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट के लिए। वेट है उसकी एक लिस्ट दे रखी है, वो वेट इस लिस्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए आपका कि आपकी एज क्या है उसके अकॉर्डिंग आपका कितना वेट होगा इसमें। और बाकी सारे इसमें और भी medical के दे रखे हैं तो आपका वहाँ medical होगा। तो इससे अच्छा पहले आप ट्राई कर लें, पास हो जाते हैं तो medical वहाँ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब बात करेंगे कट ऑफ की। देखो इसमें कट ऑफ जो second top इंस्टीट्यूट को देखते हुए कट ऑफ यहाँ देखें तो इसमें बहुत ही कम कट ऑफ है, यानी कि 2022 में बॉयज के लिए 616, गर्ल्स के लिए 641, 2021 में रही थी 609, 627, 2020 में 618, 637 और 2023 में 622, 648 रही थी। 2024 में मैं मानता हूं कि 635 बॉयज के लिए रह सकती है, गर्ल्स के लिए रह सकती है 655 इसमें। अब इसमें admission कैसे लेना है वो मैं आपको प्रोसीजर पूरा समझा देता हूं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो। इसमें जिन कैंडिडेट्स ने नीट का Exam दे रखा है वही कैंडिडेट NEET 24 का Exam दे रखा है, क्वालिफाई हो रखा है, वही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। तो आपको इसमें admission के लिए MCC की वेबसाइट पर पहले registration करना होगा। एएफएमसी में admission के लिए MCC की वेबसाइट पर registration करना होगा। वहां registration करते समय आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप एएफएमसी में जाना चाहते हैं, तो आपने उस पर टिक कर देना है। तो जैसे ही आप टिक करोगे तो आपको यहाँ अप्लाई फॉर में एएफएमसी पर ऑटोमेटिक यहाँ टिक मिल जाएगा जब आप Counselling करवाएंगे। जैसे कि ये MCC का जब registration स्टार्ट होगा तब मैं आपको ये समझा दूंगा। <coughs> सॉरी, इसके बाद में एएफएमसी पर हमने टिक कर लिया। उसके बाद क्या है कि MCC जितने भी एएफएमसी के लिए टिक किया है, कैंडिडेट एएफएमसी के लिए अप्लाई किया है, उनकी लिस्ट एएफएमसी को फॉरवर्ड कर देता है। यहां MCC का काम खत्म हो जाता है और एएफएमसी का काम स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद में एएफएमसी उन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करता है। शॉर्ट लिस्ट मैंने बता दिया है, 145 सीट्स है, इसमें 1900 के नियर बाई एएफएमसी टॉप के कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करेगा, जिसमें कैंडिडेट, मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट हैं। उनकी लिस्ट अपने वेबसाइट पर A F M C dot nic dot in की वेबसाइट पर वो पब्लिश कर देगा और पब्लिश करने के बाद शेड्यूल भी जारी करेगा। अलग-अलग डेट में अलग-अलग कैंडिडेट का ये जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, जहां पर आपको देना है टोलेर टेस्ट, पीएटी टेस्ट और इंटरव्यू और medical करवाना है, डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना है। ये होगा एएफएमसी जो medical college है पुणे में, वहां पर ही होगा। तो जब आप एएफएमसी की लिस्ट चेक करेंगे उसमें अगर आपका नाम सॉर्ट आउट हो जाता है तो आपको उसी लिस्ट में डेट और टाइम भी मिलेगा। ये शॉर्ट में ही होता है, 2-3 दिन पहले ही एएफएमसी जारी करता है ये लिस्ट, तो आपको प्रॉपर उस पर निगरानी रखनी होगी कि कब आपका इसमें स्क्रीनिंग टेस्ट में नंबर आता है। उस लिस्ट के साथ एक कट ऑफ रैंक भी डालता है, कट ऑफ मार्क्स भी डालता है, जो मैंने बताए हैं कट ऑफ मार्क्स, जैसे पिछली बार के कट ऑफ, उससे पिछली बार के, उनका ही वो सॉर्ट आउट करता है जिन्होंने एएफएमसी के लिए अप्लाई किया है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको एएफएमसी पुणे पहुँच जाना है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर के। वहाँ पेरेंट्स के लिए रुकने के लिए व्यवस्था होती है पूरी की पूरी, और स्टूडेंट के लिए दिन में रहने के लिए पूरा अरेंजमेंट होता है। रात में स्टूडेंट को एएफएमसी कैंपस में नहीं रोका जाता, पेरेंट्स रुक सकते हैं वहाँ पर। तो ये तीन चार दिन का ये स्क्रीनिंग टेस्ट चलता है। स्क्रीनिंग टेस्ट में मैंने आपको बता ही दिया है क्या होता है। इंटरव्यू होता है लास्ट में। इंटरव्यू के दौरान ऐसा पूछा जाता है कि आपकी हॉबीज क्या है, आपकी इंटरेस्ट क्या है, फौज के बारे में भी पूछ लिया जाता है, आप कहाँ के रहने वाले हैं, वहाँ की खूबियाँ भी पूछ ली जाती हैं। मतलब इस प्रकार से इंटरव्यू लिया जाता है। इसमें आपके क्वेश्चन का आंसर कम देखा जाता है, आपके क्वेश्चन का आंसर देने का तरीका क्या है वो ज्यादा देखा जाता है। आप गलत आंसर दे रहे हैं लेकिन वो कॉन्फिडेंस के साथ में दे रहे हैं, या उस समय कह रहे हैं कि सॉरी सर मेरे को इसका मालूम नहीं है, मतलब वो एक तरीका देखा जाता है इंटरव्यू में, आप किस तरीके से आंसर देते हैं। तो ये एक इंटरव्यू होता है। इसमें इंटरव्यू में काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। क्वेश्चंस नॉर्मल होते हैं, लेकिन आप किस तरीके से उसके आंसर देते हैं ये अलग बात होती है, उसी के बेस पर वो मार्क्स देते हैं। फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन होता है इसमें। इसके बाद में सारा सब कुछ हो जाने के बाद में, medical होने के बाद में फिर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट डाली जाती है, उसके साथ ही एक वेटिंग लिस्ट भी डाली जाती है, ताकि ये कैंडिडेट अगर नहीं आते हैं तो दूसरे कैंडिडेट को मौका मिलता है। तो इस प्रकार से आप एएफएमसी में admission ले सकते हैं, सेना में Doctor बन सकते हैं। और बाकी जानकारी इसका 2024 का जब इंफॉर्मेशन बुलेटिन आ जाएगा तब मैं आपको और समझा दूँगा इसके बारे में कि कैसे आपको एएफएमसी में admission लेना है। लेकिन आपको अगर आप इसमें admission लेते हैं तो ये गर्व की बात है कि आपको सेना में ड्यूटी करने का मौका मिलेगा। तो ये जानकारी थी एएफएमसी के बारे में, सेना में Doctor बनने के बारे में। बाकी जानकारी के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।